नमस्कार मीत्रों तो जैसा कि हमने बताया था कि आपको हम बताएंगे कि iCloud का data कैसे डिलीट किया जाए अगर आपका iCloud में ज्यादा भर गया तो उसे डिलीट किया से करेंगे तो चलिए continue करते हैं सबसे पहले हम सेटिंग में जाएंगे सेटिंग में हमारे संदीप कुमार शर्मा जो मारे अधिशा पर क्लिक करेंगे यहां पर क्लिक करने के बाद हमें आई Cloud iCloud Media, Find my यह कुछ अप्शन हमें मिलता है ने लिए अच्छे नाम ऐगर लाट पर क्लिक करेंगे यहां पर हमारे लिखा होगा एक इसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहां पर काफी सारी चीजे मिलेगी जिसे यह है यह मैनेज अगाउंट विल गया आपका यहां पर अग्याव से अग्याव में इसे पर क्लिक करेंगे तो आपको इसे पर क्लिक करेंगे यह उप्टेश्ट करते हें यह फोड़ें अपर के बटाइम लेताइब अखल गया एक उप्टोस इसे डिलीट कर देंगे डिलीट कर दिया और यहां पर एक उप्शन दिया गया है आपकी जो फोटो है वो आइफोन पर डाउनलोड नहीं है तो ध्यान रखें तो हम क्या करेंगे तो हमने जैसे इक कंटिनु एनिवी किया अब देखेगा यह दिलीट हो गया हमारा और हम देखेंगे आई क्लोड का हमारे पास कितना डेटा बच गया है ठीक है बैक करेंगे अब चेक करेंगे आई क्लाउड 4.9 गिगबाइट फाइव गिगबाइट यूज्ट फोर पॉर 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 न गिगबाइट थर्टीन दिनों में हमारा जो डेटा है डिलीट हो जाएगा हम इसे जल्दी भी कर सकते वह देखेंगे अभी आगे एक्स्क्रामेशन मार्ट दॉड फिल्ल यूज्ट फोर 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 प्रीप रहे वाएट पे त्रीपर पासब पर चीजबाइट और शीखेंगे कहले हम और कुछ इसके अंदर कर सकते हैं आंने से अन्किया है, है जाए अपनिबू दुलिशन, बाई टेलीडी, पटनिबू दुलिवागा, यह कह रहा है, घृटी डेज पार यहाँ बार है तो उटीलिट कर दिया है, तो वह दुलिट होई जाएगा, फोन से तम कैसे भी डेलीट कर लेंगे, ठीक हैना, यहां से ब्रेक्ट जाते हैं अब इसके बाद क्या उप्षाइब दिखते हैं इसे भी हम डिलीट कर देते हैं वहां इसको इसको नहीं है वाटसप के क्यूभी डेटा की वहां पर डिलीट कर देते हैं यह सैप्ट कर दिखते हैं इसको यह भी हमारा डेटा जो भी डिलीट हो जाएगा वाटसप का जैतना चाहिए तो उससे पे अप्लोड होगी वह डिलीट हो जाएगी अब इसमें है कि आपको जो भी कोई काम काम की फोटो वो अपनी रख लो नहीं तो सारी डिलीट मार दो कुछ परक नहीं बड़ता ठीक है ना अब देखते हैं कि अब और देखते हैं क्या है अब तो डिलीट अब देखते हैं अब देखते हैं अब तो वोट सेप गया हमारा यहां से और हूप कोई छोट टफ दो अब दो कुछ काम की चीजे नहीं है पर आफ यह काफी सारी चीजें इसमें से डिलीट कर दी बस Siri flash में Siri है और कुछ नहीं है तो हमने में में जो चीजे की हमारी वो डिलीट कर दिया है अब आइक्लाउड की सारे जो डेटा थे हमारे मतलब जो ज़्यादा परिशान कर रहे थे हमें वो खाली हो चुके लगबग देखिए 15 मेगबाइट जो है बचा है आइक्लाउड में 15 मेगबाइट ही हमने यूज कर रखा बाकी 5 मेगबाइट हमने खाली कर दिया तो आप यहां पर जाकर आइफोन के क्लाउड स्टोरे से डिलीट कर सकते हैं जो भी डेटा को डिलीट कर था कि आपका फोन थोड़ा मतला कि आपका अगर स्टोरेज कम है तो आप यहां से खाली कर सकते हैं अब यहां से मीडिया और पर्चेज हमने जो डाउनलोड किया है आइक्लाउड अब देखें आइक्लाउड फूरा खाली होगा अब आपको वह जो लाइन दिख रही दिन अब थ्री पो बनी दिखाई दिन आइक्लाउड बस 15.3 मेगबाइट बचिए और बाकी हमने डिलीट कर दिए तो सेटिंस पर जाएंगे अब आपके फोन में जो डेटा है फोटोज में इत्यादी में तो उसे तो आप सिंप्ली एल्बम में जाकर या वैसे भी डिलीट कर सकते हैं उसको तो बताने की जूरत है नहीं हमेशा आई क्लाउड का डेटा डिलीट करने में प्रब्लम होती है तो यह सेटिंग आप लोगों के बहुत काम आएगी आशा आपको वीडियो पसंद आगा आपने परतिकरिया दीजिएगा